हर्याना सरकार बले ही भष्टाचार खतम करने की बात कहे बले ही परदेश के मुखिया मनोहरलाल खट्डर भष्टाचार के प्रती जीरो टॉलरेंस की बात कहे लेकिन सरकार में बैठे कुछ एक अधिकारी सरकार के इस मिशन को धत्ता बताने में जुटे हुए हैं ऐसी कई शिकायते आती हैं जिसमें अगाय बगाये कही न कहीं भष्टाचार के मामले साफ तौर पर नजर आते हैं ऐसा ही ताजा मामला पानीपत का है जहां पर वकबड विभाग के इयो ने एक व्यक्ती को तीन एकड जमीन दिखा कर उसकी लीज करवाने के नाम पर पंदरा लाक रुपे एट लिए पीडित व्यक्ती ने ईयो साहब को 15 लाक रुपे दे भी लिये और उसके बाद जब वह जमीन पर कबजा लेने पहुंचा तो वहाँ जाकर उसके होश उड़ गए वहाँ जाकर उसे पता लगा कि आखिर इस जमीन पर कबजा तो किसी और का ही है और जब उसने ईयो साहब से पैसे वापिस मांगे तो ईयो साहब उसे टालने लग गए परेशान व्यक्ति आज हर्याना के ग्रह मंत्री अनिल विच के दर्बार में पहुंचा और उसने पूरी मामले की आडियो रिकॉर्डिंग के साथ अनिल विच को शिकायत दी मेरे नाम उन्होंने पटा करवा दिया करवाने के बाद मेरा जून दो हजार बीस तक पटा वैलिड था तो वहां जाके देखा जमीन पे कबजा किसी और का है उस टेमेर को खाली दिखा गया है वह खाली पड़ी है जमीन लेकिन अब मैं जब कबजा लेने गया तो वहां कि सी सरदार का कभजा है थेर करने लगा है आप गिरदावरी की आप इसके तशीलदार के पास वो डालो अपील मैंने वापील डाल ही रखी है उसका फैंसला भी आया ही नहीं है साल डेड़ साल हो गया क्या कोई रिकॉर्डिंग भी आपने विस्वाँ को दी है बिल्कुल पैसे मैंने दी हैं उसमें सारा कुछ है उस रिकॉर्डिंग में सर अब मैंने फोन किया तो किसी फोन कर वाया जो साथ बैटा था तो कहता हम अकल आउंगा परसु होगा एक महीन हो गया सर ना पैसे दे रहा ना जमीन में तो मारे गए जी बताओ मेरे साथ तो दोख़धरी कहा हूँ मैं एक पारे बता हूँ आप थोड़े चले गए हम पारे को सरकार बदल गी अब क्या करें रही जलतो आपकर मंतरी भी था जलतो आप से कहते हैं आप किस से कहें हैं अब आपका सौनी बच्चे गए हो? हाँ सौनी बच्चे गए हो अच्छा अच्छा सल्वा सरकार बदलने कि बाद ने इसमे कौन है कौन ना है अब वो आद मी रहे तो सारा कुछ माजमी को पता दे अब आर च्छा में तो वही होगा लिस्ते हमने बासे रख्या नहीं वो तो बदल गया ने ऐस सरी कार बदल बदल च parece सरकार ださい हो गया अब पांच था पूरा तहो गया था आर शेसे दुमारणा हां बढा रहेए के की जाई ह душ प08 ए उसके सेंगे नहीं पूरी पूरि पूरीaying मेरे दियान नख्राय का जो दिया है और वंगे मुराद मैं जाती अब है ESTब ते व्यूटन को इसरो पर कुंकि आपि्छरी है, पडिकर जम्रा करन रखे दो कुछ ना मिलसे वहाई लोगा पार्टी लालत मां चाहँ पार्टी आके पहुच जाहें तो हमारी है हमकस्व है यह वो तो बाते है पीछे से यार ये बात बता है जब पैसे की बात की गई तो उन्होंने इस पष्ट कहा कि मेरे पास एक शिकायत आई है जिसको जाच के लिए मैंने डीजीपी आफिस भेज दिया है बेराल जिस तरीके से वकबोड की जमीनों को खुर्दपुर्द करने के मामले लगातार सामने आते रहते हैं ऐसे में इस तरह के ब्रस्टाचार का मामला अपने आप में कोई नया नहीं है वहीं हमने जब इस पूरे मामले को लेकर जिस यो पर आरोप लगे थे उनसे जब फोन पर बात की तो पहले तो उन्होंने व्यक्ति को पहचानने से ही मना कर दिया और उसके बाद कहा कि मैंने तो इसके खिलाप कई शिकायते पहले ही दी हुई है जो आपकी रिकॉर्डिंग है पैसे मांगने की वो भी सब जूटी है वो जूटी है आप ने क्या कोई जमीन इनको तीन एकड़ वो करवाई है आप उसके अंदर सला दे रहे हैं कि आप वकील कर लीजिए मेरी उपर सेटिंग है जो चेर्मेन थे अब सरकार बदल गई है च पूछ रहे थे मेरे से नहीं आपने यह कहा कि पहले वाले चेर्मेंट से तो बहुत अच्छी सेटिंग थी अब सरकार्व बनाए है कोई बात नहीं पंदरे की दे रख़्िये थोड़ा इतनी फेले मेलिंग है थीक सर क्योंकि हम तो पत्रगार है हमारा जानना फर्ज है और यह विस्सा के दर्वार्द में दे रखी है कजी 30 मांगे कजी 20 मांगे पजी 50 मांगे इसको तो मैं जानता ही नहीं राजबाल को लोग काम करके ले जाते हैं और यह विस्सा कोई मेरी बात ना हो यूस से ठीक जिस तरीके से ईयो सहाब पर आरोप लग रहे हैं और मामला गबर के दर्वार में पहुँच गया है अब ये कहना गलत नहीं होगा कि कही ना कही आने वाले दिनों में पैसे लेने वाले उस अधिकारी की मुसिबतें बढ़ सकती हैं प्रथम तहलका के लिए पानिपस से ब्यूरो रिपोर्ट